अतीत के विरास तो वैतीत के सुवास को भुगर्भ के रहस को प्रकिटी के इतिहास को सौवर्च से लिए खड़ा मैं पटना संग्र हाले हूँ सौवर्च से लिए खड़ा मैं पटना संग्र हाले हूँ सर पटना संग्र हाले बनाने के पीछे उदेश्य क्या थे आखिर किन कारणों से और किन उदेश्य से इसकी नीव रखी गई मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि बिफोर 1912 सूतर के द्जबर बिहार बंगाल औरोडिसार तीनों इलाके ही अच्छेृतर बंगाल प्रसेडेंसी करने जाना जाता था उस्समें इस चेतर में एक ही मूजय वह करते थे जिसे इंडियन म्यूजियम कलकत्ता की रूप में जाना जाता है और यह इस्टेबिलिस्ट हुआ था 1814 में और जब बंगाल प्रिसिदेंसी से बिहार और विशा कंबाइन रूप से अलग होता है तो उसी समय दॉक्टर डी बी एस्पुनर के द्वारा कुमरार की खुदाई चल रहे होती है और दॉक्टर डी बी एस्पुनर के द्वारा बहुत सारे एंटीक्यूटों को वहां से प्राप्त किया जाता है पुरापशेशों को तो उनके रखने के लिए एक म्यूजियम की आप सकता मैसूस होने लगती है मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहूँगा कि बिहार और के फर्स्ट लेटरेंट गवर्ण जरनल थे सर स्ट्वार्ट बेली जिनके नाम पे बेली रोड भी यहां पे है उनके आवास पे 20 जनवरी 1915 को एक बैठक बुलाई जाती है और उसी बैठक में सचिदा नंद सिना के द्वारा एक म्यूजियम की मांग की जाती है और इसी कं हाई कोड के कमड़े में किया जाता है और जहां पे हम यह खरे हैं यह जमीन एलाउट की जाती है 1925 में और यह बिल्डिंग बन के तयार होता है 1928 के दिसंबर में और 7 मार्च 1929 को यह म्यूजियम आम दर्सकों के लिए खोल दिया जाता है उसमें इहां के लिप्टेंट बिहार के वी रासतों की रक्षा मेरी साधेना नवीन पीर्णियों को ग्यान देना मेरी प्रार्थेना काल के प्रवा हमें युगांतरों का साक्षी बन सवर्ष से खड़ा हुआ मैं पटना संग्रहालें सवर्ष से खड़ा हुआ सर इस संग्रहाले की करात्मक्ता के बारे में बताइए और क्या-क्या आकरशन बिंदु है यहां यह भी बराही रोचक प्रशन है मैं बताना चाहूंगा कि यह जो भवन है यह इस भवन का डिजाइन किया था राय वहादुर विश्नु सवरूप में यह 1925 में इस बिल्डिंग को डिजाइन किया गया था और यह जो भवन है वो मुगल और राजपूत दो सेलियों में यह जिसे हम इंडो सार सैली के रूप में जानते हैं उस सैली में यह बना है जिसका डिजाइन किया राय वहादुर विश्नु सवरूप ने और यह 1925 में यह बननी सुरू हुई और 1928 के डिसंबर में यानि तीन बर्स भवन को बनने में टोटल लगा मैं आपको थोड़ा सा बत गिम्बज होते हैं यह चारो किनारे पे हम वो गुम्बज देख सकते हैं ऑर राजपुत सैली से のिया गिया है वह विंडू का जो कांसाय्ट है राजपुत सैली जिसमें मिया जिसमें नायक जाती पर पेंटिंगों में इस तरह की पर देखने को मिलतिए जो जब यूद पे जाते थो नाई का अपनी गूंगत डाल के वो नाई का उपर से ज़रोखे से इंतिजार करती थे, तो इस तरह की पैंटिंग्स, हम राजपुत सैली में भी देख सकते हैं, लेकिन ये जो भवन है, वो इंजो सार सैनी सैली मुगल राजपुत सैली में बनी बहुत बहुत धन्यवाद सरा हमें इस पटना संग्रहाले हूँ सवर्च से लिए खड़ा मैं पटना संग्रहाले हूँ